बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Chapter number one, introduction part three. Introduction part three में हम limits ऑफ फंक्शन पढ़ेंगे, ठीक है, एंड theorems of limits पढ़ेंगे। तो limits ऑफ फंक्शन क्या होता है, limit क्या होता है, ठीक है, कि फंक्शन के ऊपर हम कोई ना कोई limit अप्लाई करते हैं कि ये फंक्शन इस पे आ, मतलब कि कहाँ तक इसकी इनपुट पे क्या limit आएगी, सही है। तो इस इसकी इनपुट कहाँ तक जा रही है, या इसकी इन इस फंक्शन के अंदर हम इनपुट जो दे रहे हैं उसकी limit क्या आती है, ठीक है। तो उससे पहले हम एक देखते हैं सिंबॉलिकली, जिसे हम लिखते हैं x अप्रोचेस टू ज़ीरो, सही है। तो ये क्या चीज़ है, इसको हम पढ़ते इस तरह हैं कि x अप्रोचेस टू ज़ीरो या फिर x टेंड्स टू ज़ीरो, ठीक है। या आप इस तरह की कोई टर्म देखेंगे x अप्रोचेस टू ए, ठीक है, इसको पढ़ेंगे x अप्रोचेस टू ए और x टेंड्स टू ए, सही है। तो या फिर एक और टर्म आप इस चैप्टर में पढ़ेंगे x अप्रोचेस टू इन्फिनिटी, या फिर इसको पढ़ेंगे x approaches to x tends to infinity, ठीक है। तो x अप्रोचेस टू ज़ीरो का क्या मतलब है कि जिस तरह से ये है कि one comma one by two comma one by two की पावर एन, ठीक है। तो इस तरह से देखें ये आगे आगे चलता जाए, सही है, two power N N N की वैल्यूज़ वन टू थ्री फोर कुछ भी हो सकती हैं, सही है। तो ये जिस आगे आगे किस तरह से चलेगा, वन की पावर वन ओवर टू की पावर टू, ठीक है, वन ओवर टू की पावर थ्री, तो ये इस तरह से ये डिक्रीज़ होती जा रही है वैल्यू, ठीक है। तो ये आगे चलती जाएगी, लेकिन ये जितनी भी आगे इसको हम एक्सटेंड कर लें, ठीक है, ये ज़ीरो कभी नहीं होगी, ज़ीरो के करीब तो पहुंच जाएगी ये वैल्यू, ठीक है। जिस तरह से ये इसको अगर मैं ओपन करूं तो ये क्या बनता है, one over four, one over eight, one over sixteen, ठीक है। तो ये ज़ीरो के करीब करीब जाती जा रही है ये वैल्यू, लेकिन ये कभी भी इसका रिज़ल्ट जो है वो ज़ीरो नहीं आएगा, सही है। तो इस तरह से फिर जब ये ज़ीरो के करीब चली जाती है, ठीक है, तो हम इसको किस तरह से एक्सप्रेस कर सकते हैं, किस तरह से कहेंगे कि ज़ीरो के करीब है, क्लोज़र टू ज़ीरो है, ठीक है। तो उसको हम इससे रिप्रेजेंट करते हैं कि x अप्रोचेस टू ज़ीरो, ठीक है, x अप्रोचेस टू ज़ीरो और x is equal to zero में क्या फ़र्क है कि ये एग्जैक्टली जो है उसकी वैल्यू x की ज़ीरो है, ठीक है। x अप्रोचेस टू ज़ीरो का क्या मतलब है कि x के करीब करीब वैल्यू है, सही है। तो एग्जैक्टली ज़ीरो वैल्यू नहीं है। और एक्स अप्रोचेस टू ए का भी यही मतलब है कि कोई ना कोई कांस्टेंट है, सही है, तो उसके करीब करीब हमारे पास वैल्यू होगी एक्स की, ठीक है, या थोड़ी सी बड़ी हो सकती है, थोड़ी सी कम हो सकती है, लेकिन एग्जैक्टली ए यानी कि वो कांस्टेंट की वैल्यू के इक्वल नहीं होगा एक्स। इसी तरह से इन्फिनिटी को अप्रोच करिए, मतलब कि वन कॉमा टू पावर एन, ठीक है, इस तरह से आगे अगर इसको एक्सटेंड किया जाए तो ये बनता है one four eight sixteen and so on, सही है। तो ये अब बनता है इस तरह से वैल्यूज़ इंक्रीज़ होती जाएंगी, ठीक है। या फिर हम बात करेंगे टेन की पावर एन, सही है, तो इसको एक्सटेंड अगर करें, एन जो है वो आगे चलता जा रहा है वन से लेकर और ये नंबर्स आगे आ जाते हैं, ठीक है। तो ये ten power one, ten power two, ten power three, मतलब कि टेन, हंड्रेड, थाउजेंड, ठीक है, एंड सो ऑन आगे चलता जाएगा। वैल्यू इसकी इंक्रीज़ होती जाएगी, ज़्यादा से ज़्यादा होती जाएगी, ठीक है, लेकिन वो कभी भी इन्फिनिटी नहीं बनेगा, ठीक है। इन्फिनिटी के करीब करीब पहुंच जाएगा, बहुत ज़्यादा वैल्यू हो जाएगी इसकी, लेकिन ये उसकी वैल्यू एग्जैक्टली कभी भी इन्फिनिटी नहीं आएगी। तो इसको फिर हम उस चीज़ को एक्सप्रेस करने के लिए हम ये टर्म यूज़ करते हैं एक्स अप्रोचेस टू इन्फिनिटी, सही है। तो अब इस पे हम जब फंक्शंस पे limit लगाते हैं वो हम किस तरह से लिखते हैं, देखें let suppose f of x एक फंक्शन है, ठीक है, इसमें मैं limit लगाता हूँ, limit x approaches to a, ठीक है, कोई सा भी एक कांस्टेंट को जो है वो x approach कर रहा है। x क्या चीज़ है, वो इनपुट है इस फंक्शन की, उस इनपुट पे, फंक्शन की इनपुट पे हम limit लगा रहे हैं कि ये इनपुट अप्रोच करी है a को, ठीक है, एग्जैक्टली ए के इक्वल नहीं है बल्कि ए को अप्रोच करी है, तो फिर वो इसकी वैल्यू एल आ रही है, ठीक है। तो ये क्या चीज़ है, एल जो है वो limit है इस फंक्शन की, सही है। एल क्या है, वो वैल्यू है, वो limit है उस फंक्शन की, मतलब कि जैसे जैसे x approach करता है a की तरफ तो हमारा फंक्शन की वैल्यू L के इक्वल हो जाती है, सही है। तो ये इस तरह से हम फंक्शन के ऊपर limit अप्लाई करते हैं और इसको हम पढ़ेंगे limit of function f of x as x approaches to a and is equal to L, L की वैल्यू आ जाती है। अब हम आ, कुछ थ्योरम्स देख लेते हैं limits के। limit का theorem number one, theorem number one है, theorem number one, theorem number one में क्या है कि the limit of the sum of two functions is equal to the sum of their limits, ठीक है। तो मतलब कि अगर हम uh, दो फंक्शंस का सम हो रहा है, ठीक है, let's suppose f of x और जी ऑफ एक्स दो फंक्शंस हैं, उनका सम हो रहा है, अगर इस पर हम limit अप्लाई करते हैं तो इनके सम पर हम limit अप्लाई करें, limit x approaches to a, तो इसको हम आ, किस तरह से और सॉल्व कर सकते हैं कि इनकी अलहदा अलहदा लिमिट्स भी ले सकते हैं, ठीक है। ये limit और x approaches to a f of x plus limit x approaches to a g of x, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि the limit of sum of two functions is equal to sum of their limits, ठीक है। मतलब कि दो फंक्शंस के सम की लिमिट्स को हम दो फंक्शन दोनों फंक्शन के लिमिट्स के सम के इक्वल भी कह सकते हैं, सही है। तो ये है हमारे पास थ्योरम नंबर वन। अब हम थ्योरम नंबर टू पे आते हैं। थ्योरम नंबर टू में क्या कहा गया है कि the limit of difference of two functions, ठीक है। जिस तरह से ये एडिशन है उसी तरह से सब्ट्रैक्शन में भी यही काम होगा। थ्योरम नंबर टू मतलब कि limit हम अप्लाई करते हैं x approaches to ए दो फंक्शंस के डिफरेंस पे, f of x minus g of x पे। तो यही काम होगा कि उनकी अलग अलग से हम लिमिट्स ले सकते हैं, x approaches to a f of x minus limit x approaches to a g of x. तो इसको हम इन वर्ड्स क्या कह सकते हैं, the limit of the difference of two functions is equal to difference of their limits, ठीक है। मतलब कि दो फंक्शंस के डिफरेंस के ऊपर जो हमने limit अप्लाई की है वो इक्वल है दोनों की लिमिट्स के डिफरेंस के, ठीक है। तो इस तरह से अब हम आगे थ्योरम नंबर थ्री पर आते हैं। Theorem number three, theorem number three में है अगर कोई कांस्टेंट जो है वो फंक्शन के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है और उसके ऊपर हम limit लगा रहे हैं, ठीक है। मतलब कि ये जो है एफ ऑफ एक्स एक फंक्शन है जिसके साथ कोई कांस्टेंट मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है। इसके ऊपर हम अगर limit लगा रहे हैं, limit x approaches to a, तो हम इस कांस्टेंट को limit से बाहर लेके जा सकते हैं, क्योंकि limit से उस कांस्टेंट पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, कांस्टेंट हमेशा कांस्टेंट ही रहेगा, सही है। तो हम इस कांस्टेंट को बाहर निकाल सकते हैं और इस तरह से limit सिर्फ फंक्शन के ऊपर आ जाएगी, ठीक है, एफ ऑफ एक्स पे आ जाएगी। ये है थ्योरम नंबर थ्री। और थ्योरम नंबर फोर पे आते हैं। Theorem number four, theorem number four में क्या कहता है कि the limit of product of functions is equal to product of their limits. जिस तरह से एडिशन और सब्ट्रैक्शन की बात की थी उसी तरह से प्रोडक्ट पे भी यही काम होगा कि दो फंक्शंस आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं, ठीक है। प्रोडक्ट ऑफ टू फंक्शंस है एफ ऑफ एक्स और जी ऑफ एक्स, ये दोनों फंक्शंस जो हैं आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं। अगर इनके प्रोडक्ट के ऊपर हम limit अप्लाई करते हैं, limit x approaches to a, तो हम इसको अलहदा अलहदा से भी इनकी लिमिट्स को मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। Limit x approaches to a f of x और साथ में limit x approaches to a g of x, ठीक है। तो इन वर्ड्स हम इसको क्या कहेंगे, the limit of product of functions is equal to the product of their limits, ठीक है। यहाँ पर फंक्शंस का प्रोडक्ट है, उसके ऊपर limit लगी हुई है जो कि इक्वल है दोनों limits के प्रोडक्ट के, ठीक है। तो ये हो गया थ्योरम नंबर फोर। थ्योरम नंबर फाइव में क्या है वो हम देखते हैं। थ्योरम नंबर फाइव, अच्छा थ्योरम नंबर फाइव में क्या कहा, जिस तरह से प्रोडक्ट की बात हुई है उस तरह से क्वोशेंट की बात करते हैं, ठीक है। क्वोशेंट क्या होता है कि आ, आ, मतलब कि रेशो में कोई अगर फंक्शंस हैं दो, ठीक है, तो मतलब f of x divided by g of x है, f of x divided by g of x, ये दो फंक्शंस आपस में रेशो में हैं, ठीक है, डिवाइड हो रहे हैं, डिवाइड एक फंक्शन दूसरे को डिवाइड कर रहा है, तो अगर इसके ऊपर हम लगाते हैं limit x approaches to a, तो फिर हम इसको अलहदा अलहदा से limits भी ले सकते हैं, ठीक है। Limit x approaches to a f of x divided by limit x approaches to a g of x, सही है। तो कहने का मतलब ये है कि किसी दो फंक्शंस के क्वोशेंट के ऊपर अगर हम limit लगा रहे हैं तो हम उसको कह सकते हैं कि उन दोनों limits के क्वोशेंट के बराबर है, ठीक है। तो इन वर्ड्स हम कहेंगे the limit of quotient of functions is equal to the quotient of the limits, ठीक है, provided the limit of denominator is not zero, ठीक है। मतलब कि डिनोमिनेटर पे जो है limit अप्लाई करने से वो बस आंसर ज़ीरो ना आए इसका, ठीक है, डिनोमिनेटर ज़ीरो ना बने, बाकी जो है बाकी तो हम एक्सेप्ट कर लेंगे, लेकिन जो डिनोमिनेटर वो ज़ीरो ना बन रहा हो, सही है। तो थ्योरम नंबर फाइव के ऊपर ये लिमिटेशंस हैं कि डिनोमिनेटर ज़ीरो ना बन रहा हो। और थ्योरम नंबर सिक्स पे आते हैं। थ्योरम सिक्स, थ्योरम सिक्स में क्या है कि limit ऑफ फंक्शन जिसके ऊपर पावर हो, ठीक है, तो किसी कोई फंक्शन है उसकी होल पावर है, ठीक है, ये एक फंक्शन है उसके ऊपर होल पावर है एन, तो इसके ऊपर अगर हम limit लगाते हैं limit x approaches to a, तो इस limit को हम इसमें इस पावर के अंदर भी लेके जा सकते हैं, ठीक है। तो यूँ हम लिख सकते हैं कि limit x approaches to a f of x और इसकी होल पावर भी हम लिख सकते हैं इस तरह से। तो ये थे theorems of limits, ठीक है। तो आगे हम चलते हैं, एक और थ्योरम है जो कि इस चैप्टर में की बाकी एक्सरसाइजेज में बहुत यूज़ होगा, ठीक है, वो है limit of Limit theta approaches to limit theta approaches to zero किसके ऊपर limit है, साइन थीटा ओवर थीटा, ठीक है। limit हम आ, लगा रहे हैं थीटा के ऊपर, theta approaches to zero, theta जो है वो ज़ीरो को अप्रोच कर रहा है और जो कि फंक्शन क्या है साइन थीटा ओवर थीटा, तो फिर इसका रिज़ल्ट वन आएगा, ठीक है। ये आप थ्योरम पहले भी क्लासेस में पढ़ चुके हैं, ठीक है, इसका प्रूफ भी आप पढ़ चुके हैं, तो इसको अभी हम यूज़ करेंगे इस चैप्टर में। अब हम बात करते हैं वन साइडेड लिमिट्स की, ठीक है। वन साइडेड लिमिट्स क्या होती हैं कि पहले हमने बात की थी कि एक limit है फंक्शन के ऊपर कि इस तरह से है limit x approaches to a, ठीक है। तो इसका क्या मतलब है कि let's suppose ये एक एक्स एक्सिस है, ठीक है, ये एक्स एक्सिस है, तो यहाँ पर जो है ए लाई कर रहा है, सही है, यहाँ पर ए लाई कर रहा है, ए बाकी जो है a minus one, a minus two, a minus three और यहाँ पे a plus one, a plus two और ए प्लस थ्री, ठीक है। ये एक्स एक्सिस है, तो एक्स को हमने कहा कि एक्स अप्रोच कर रहा है ए को, ठीक है, ए को अप्रोच कर रहा है, मतलब कि अब यहाँ से हम अप्रोच किस तरह से कर सकते हैं कि ये ए है, ए वैल्यू ये है, ठीक है, यहाँ से भी अप्रोच किया जा सकता है ए को, ठीक है, इस साइड से भी अप्रोच किया जा सकता है, ठीक है, दोनों साइड से ए को अप्रोच किया जा सकता है। तो एक्स अप्रोचेस टू ए का मतलब ये है कि दोनों साइड से अप्रोच किया जा सकता है ए को। तो अगर वन साइडेड की बात करें तो कौन सी दो साइड्स बनती हैं, एक लेफ़्ट साइड और एक राइट साइड, ठीक है। तो वन साइडेड में क्या आ जाएगा, या सिर्फ लेफ़्ट हैंड limit होगी या फिर राइट हैंड limit होगी। तो लेफ़्ट हैंड limit, ठीक है, ये एक वन साइडेड limit है। तो लेफ़्ट हैंड limit क्या है कि हम limit इसको किस तरह से लिखेंगे, लेफ़्ट हैंड limit को limit x approaches to a negative, सही है। X approaches to a negative क्या होगा कि वो लेफ़्ट हैंड साइड से अप्रोच कर रही है, ठीक है, उस वैल्यू को, ए जो है कोई कांस्टेंट है, सही है, उस ए को अप्रोच करेगी limit कहाँ से, लेफ़्ट साइड से, ठीक है। ये ए नेगेटिव का मतलब ये है लेफ़्ट साइड से अप्रोच करेगी और उसको हम लेफ़्ट हैंड limit कहेंगे, मतलब कि अप्रोच करते हुए ए से हमेशा कम ही वैल्यू होगी, ज़्यादा नहीं हो सकती, ठीक है, इक्वल तो हो नहीं सकती, ठीक है, तो ज़्यादा नहीं हो सकती। अब इस ए एक्स अप्रोचेस टू ए का क्या मतलब था, या थोड़ी सी ज़्यादा होगी उसकी वैल्यू या फिर थोड़ी सी कम होगी वैल्यू, ठीक है। तो सिर्फ लेफ़्ट हैंड limit का क्या मतलब है, हमेशा कम ही होगी, सही है, थोड़ी सी कम होगी उसकी वैल्यू एक्स की, क्योंकि वो ए को अप्रोच कर रहा है, ए से थोड़ी सी कम वैल्यू होगी, सही है, और लेफ़्ट साइड से अप्रोच कर रहा है इसलिए कम होगी। तो अगर हम बात करें राइट हैंड limit की, right hand limit, right hand limit में क्या होगा कि इसको हम इस तरह से लिखेंगे limit x approaches to a positive, ठीक है। ए पॉजिटिव मतलब कि राइट हैंड साइड से जो है वो limit अप्रोच कर रही है, ठीक है, ए को, मतलब कि ये राइट हैंड limit है, राइट हैंड limit, और ये है लेफ़्ट हैंड limit, सही है। तो राइट हैंड limit का मतलब ये है कि राइट साइड से हम ए को अप्रोच कर रहे हैं, सही है। तो इसमें यहाँ पर देखें ए से ज़्यादा ही वैल्यू होगी, ठीक है, कम नहीं हो सकती। तो x approaches to a positive का मतलब ये है right hand limit, right hand limit में थोड़ी सी ए से ज़्यादा ही होगी वैल्यू। अब हम देखते हैं continuity ऑफ अ फंक्शन क्या होता है, ठीक है, at a number. Continuity continuity of a function at a number, सही है। तो कंटिन्यूटी क्या होती है फंक्शन की कि अगर देखें इसकी तीन कंडीशंस होती हैं। अगर फंक्शन जो है आ, की कंटिन्यूटी हम चेक करें at c, c let c is the number, let c is the number जिस पे हमने कंटिन्यूटी चेक करनी है फंक्शन की। फंक्शन क्या है, let function is f of x, ठीक है। इस फंक्शन की हमने कंटिन्यूटी चेक करनी है एट सी, तो इसकी तीन कंडीशंस होंगी। एक कंडीशन ये है कि f of c should be defined, f of c should be defined. Defined मतलब कि अगर हम इसमें x में इनपुट में c इनपुट दें अगर इस फंक्शन में, ठीक है, c को इनपुट दें तो हमारे पास कोई ना कोई डिफाइंड आउटपुट आनी चाहिए, ठीक है, अनडिफाइंड नहीं आनी चाहिए, इन्फिनिटी नहीं आनी चाहिए, इमेजिनरी वैल्यू नहीं आनी चाहिए, सही है। तो कोई ना कोई डिफाइंड वैल्यू आनी चाहिए, तो इसको कहते हैं f of c is defined. तो इसकी दूसरी कंडीशन क्या है कंटिन्यूटी की कि limit x approaches to c f of x exist, ठीक है, मतलब कि हम limit भी अप्लाई करें इस फंक्शन के ऊपर जो कि हो x अप्रोचेस टू सी, ठीक है, वो भी एग्जिस्ट करनी चाहिए। और साथ में जो है इस limit की वैल्यू वो आनी चाहिए एफ ऑफ सी की वैल्यू के इक्वल, ठीक है।
थर्ड इसकी कंडीशन ये बन जाती है कि जो limit अप्लाई करने से हमारे पास फंक्शन का रिज़ल्ट आया है या आउटपुट आई है वो इक्वल होनी चाहिए इस फंक्शन की डिफाइंड वैल्यू के, सही है। तो ये तीन कंडीशंस हैं कंटिन्यूटी के लिए कि फंक्शन तब कंटिन्यूस होगा जब ये तीनों की तीनों सेटिस्फाई कर रही होंगी, सही है। अच्छा, अब इनमें से कोई भी एक सेटिस्फाई ना कर रही हो कंडीशन तो वो फंक्शन डिसकंटिन्यूस हो जाता है, ठीक है। उसको हम कह देंगे कि ये फंक्शन डिसकंटिन्यूस है। तो इसकी एक एग्जांपल कर लेते हैं। Let f of x is equal to x square minus one divided by x minus one, ठीक है। तो ये एक फंक्शन हमें गिवन है let's suppose, तो इस पे हम वन पे इसकी कंटिन्यूटी चेक करते हैं कि क्या वन पे ये फंक्शन कंटिन्यूस है या नहीं है। तो देखें एफ ऑफ वन पहली कंडीशन क्या थी कि एट that value, ठीक है, एट that number, उस नंबर को हम इनपुट देंगे तो हम चेक करेंगे कि वो डिफाइंड है या नहीं है। तो f of one is equal to क्या बनता है, वन का स्क्वायर, वन का square minus one divided by one minus one is equal to one minus one is zero divided by zero, ठीक है, zero by zero is undefined, undefined. तो ये तो पहली ही कंडीशन इसकी जो है सेटिस्फाई नहीं हुई, तो उसका मतलब ये है कि ये फंक्शन डिसकंटिन्यूस है एट वन, ठीक है। F of x is discontinuous at one, ठीक है, वन ऐसा नम, वन नंबर पे ये फंक्शन डिसकंटिन्यूस है, ठीक है। तो अगर एक और एग्जांपल इसकी देख लेते हैं कि let's suppose एक फंक्शन और है हमारे पास, f of x is equal to three x square minus five x plus four, ठीक है। इसको, इसकी कंटिन्यूटी हमने चेक करनी है at x is equal to one पे, ठीक है। तो वही तीन कंडीशंस हम चेक करेंगे। सबसे पहले तो फंक्शन की वैल्यू हम चेक करेंगे, सही है, मतलब कि एफ ऑफ वन चेक करेंगे कि वो डिफाइंड है या नहीं है। तो एफ ऑफ वन की इसके इक्वल आ जाता है थ्री इंटू वन का square minus five into one plus four, सही है। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, three minus five plus four, ये टू आंसर आ जाता है, ठीक है। तो जो कि एक डिफाइंड वैल्यू है, टू एक रियल नंबर है, सही है। तो एफ ऑफ वन जो है उस पर डिफाइंड वैल्यू आ रही है हमारे फंक्शन की। तो अब हम दूसरी कंडीशन चेक करेंगे कि उस limit limit एग्जिस्ट कर रही है या नहीं कर रही है। तो limit x approaches to one f of x, सही है, इज इक्वल टू limit, ये पहली कंडीशन थी, ये दूसरी कंडीशन है, limit x approaches to one फंक्शन क्या है, three x square minus five x plus four, ठीक है। अब इस पर हम limit अप्लाई करेंगे तो इसकी वैल्यू चेक करते हैं, तो ये क्या बनेगा, थ्री इंटू वन का square minus five into one plus four, ये बन जाता है three minus five plus four, जो कि रिज़ल्ट बन रहा है टू, ठीक है। Limit x approaches to one f of x is equal to two, ठीक है। इसका मतलब यह है कि ये जब हमने limit अप्लाई की तो वो भी एक डिफाइंड वैल्यू आ रही है, मतलब कि ये limit एग्जिस्ट कर रही है, ठीक है, limit एग्जिस्ट कर रही है। उसके बाद हम थर्ड कंडीशन पे आते हैं। थर्ड कंडीशन क्या थी कि limit of x approaches to one f of x equal होनी चाहिए एफ ऑफ वन के, ठीक है। तो ये क्या ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है या नहीं, तो limit f of x approaches to one f of x is equal to two है, सही है। और इसको अगर देखें तो एफ ऑफ वन की वैल्यू भी टू है, तो दोनों इक्वल हैं, तो ये थर्ड कंडीशन भी सेटिस्फाई हो रही है। तो हम कह सकते हैं कि ये जो फंक्शन है f of x is equal to three x square minus five x plus four, ये एक कंटिन्यूस फंक्शन है। अगर इनमें से कोई सी भी एक कंडीशन भी सेटिस्फाई ना हो रही होती, ठीक है, रिज़ल्ट ना सही आ रहा होता, मतलब कि limit या तो limit एग्जिस्ट ना कर रही होती या फिर फंक्शन की वैल्यू जो है उसको हम जो नंबर जिस पे हमने कंटिन्यूटी चेक करनी है वो इनपुट अगर हम फंक्शन को देते हैं और हमारे पास अनडिफाइंड वैल्यू आती है, फिर भी वो फंक्शन डिसकंटिन्यूस हो जाता है, ठीक है। तो या फिर दोनों की वैल्यूज़, limit की वैल्यू और फंक्शन के ऊपर जो हमने इनपुट दी है उसकी वैल्यू इक्वल ना आती, तब भी वो फंक्शन डिसकंटिन्यूस हो जाता। तो ये हमारा limit का इंट्रोडक्शन था, ठीक है। अब हम आगे अगले लेक्चर में limit की एक्सरसाइज करेंगे, वन पॉइंट थ्री स्टार्ट करेंगे।